स्वागत है दोस्तों आपका कम्युनिकेशन को इम्प्रूव करने के मेरे इस जर्नी में। ये मेरा पहला दिन है। जिन जिन लोगों को नहीं पता तो एक बार मैं बता दूं कि मैंने 100 डेज़ का एक चैलेंज लिया है, जिसमें 100 डेज़ तक मैं किसी एक टॉपिक पे बात करूंगा। मुझे जितनी नॉलेज है उतनी नॉलेज मैं शेयर करूंगा बिना कोई स्क्रिप्ट के। और 100 डेज़ के बाद देखते हैं कि मेरी कम्युनिकेशन कैसी होती है। आज आप लोग देख ही रहे हैं कि अभी कैसी है, तो 100 डेज़ के बाद देखते हैं। तो चलिए बिना कोई देरी के स्टार्ट करते हैं। तो शुरुआत करते हैं एक कहानी से। Thomas Alva Edison को तो आप लोग जानते ही होंगे, वही साइंटिस्ट जिन्होंने बल्ब का खोज किया था। एक दिन की बात है, एडिसन ऑफिस से काम करके आए और शाम को घर चले गए। तो जब घर में बैठे ही थे कि एक आदमी ने दरवाज़ा खटखटाया और एडिसन को बुलाया। तो बोला, एडिसन पूछे कि क्या हुआ? तो एडिसन को पता लगा और उस आदमी ने बताया कि आपकी फैक्ट्री में आग लग गई है। वो फैक्ट्री एडिसन के लिए सब कुछ थी। उसमें एडिसन के जितने भी रिसर्च के पेपर, कागजात, प्रोटोटाइप, सब चीज़ थी। एडिसन के पर्सनल लैब वगैरह सब चीज़ जल रही थी। तो एडिसन ने कुछ रिएक्ट नहीं किया। उनका बेटा उधर से आया और उसने भी देखा। तो एडिसन ने अपने बेटे को बोला कि जाओ बेटे, अपने मम्मी और घर में जितने भी लोग हैं सबको बुला के लेकर आओ। तो उसका बेटा बोला कि क्यों? तो बोला कि ज़िंदगी में उन्होंने ऐसी रंगीन आग नहीं देखी होगी, आज वो लोग भी देख लेंगे। तो एडिसन का बेटा बोला कि पापा, आपका तो सब कुछ जल चुका है, आपका सब कुछ बर्बाद हो चुका है। तो एडिसन बोलता है कि हाँ, मेरे सारे अच्छे जो चीज़ थे मैंने बनाए थे वो सारे बर्बाद हो गए, बट कुछ गलतियाँ भी की थी और वो सारी गलतियाँ भी ख़त्म हो गई। सोचिए दोस्तों, क्या जवाब है एडिसन का। और शाम को न्यूयॉर्क टाइम्स के इंटरव्यूअर ने उसका इंटरव्यू लिया तो बोला कि आपको कैसा लग रहा है, आपकी पूरी मेहनत बर्बाद हो गई, आपका पूरा फैक्ट्री जल गया, आपकी ज़िंदगी भर की मेहनत ख़त्म हो गई। तो एडिसन बोलते हैं कि मैं अभी 67 साल का हूँ और कोई बात नहीं, अपने मलबे को साफ़ करते करते अभी थक गया हूँ, लेकिन कल से फिर से शुरू कर दूँगा। आप लोग खुद सोचिए, आप लोग खुद सोचिए दोस्तों, ये कितना ज़बरदस्त एटीट्यूड है। अगर हम लोगों के साथ ऐसा हुआ होता तो हम लोग क्या करते, पता नहीं, चिल्लाते पागलों की तरह शायद सड़क में घूमते फिरते कि ये देखो मेरा सारी ज़िंदगी का मेहनत बर्बाद हो गया। बट वो तो एडिसन थे। तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि आपके साथ क्या हुआ वो मैटर नहीं करता, बल्कि आपके साथ जो हुआ उसमें आप कैसा रिएक्ट करते हैं, कैसा व्यवहार करते हैं, वो मैटर करता है।
एडिसन को पता था कि मेरी ज़िंदगी की सारी मेहनत बर्बाद चली गई, मेरा सारा मेहनत वेस्ट हो गया और उसे सब चीज़ दोबारा से फिर से बनाना पड़ेगा। बट उन्होंने ऐसा कुछ चिल्लाया नहीं, रोए नहीं, कुछ भी नहीं किया। क्योंकि क्यों? क्योंकि उन्हें पता था कि चिल्लाने, रोने, धोने से क्या फ़ायदा। तो इस स्टोरी से एक फार्मूला निकलता है कि event plus response is equal to outcome. मतलब आपके साथ जो भी घटना घटी, जो भी इवेंट हुआ, उस उस पर, उस इवेंट पर आपने कैसा रिस्पॉन्स दिया, इससे आपका आउटकम निकलता है। अगर आपने अच्छे से रिस्पॉन्स किया होगा तो आ, आपका आउटकम अच्छा होगा। अगर आपने रिस्पॉन्स अच्छा नहीं दिया तो फिर आपका आउटकम अच्छा नहीं होगा। तो दोस्तों, आज का सीख इतना ही है कि हमारे साथ कुछ भी हो, हमें रिस्पॉन्स अच्छे से करना है, ठंडे दिमाग से शांति से रिस्पॉन्स करना है। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।